नमस्कार दोस्तों, मैं Nishi Bohra अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो दिन का टाइम था और ये देखिए, मुझे लगा कि ये तो बिल्ली है, लेकिन मुझे क्या लगा पता है? मुझे लगा कि ये बाघ का बच्चा है। और यहाँ बन रहा था मेरा टेस्टी टेस्टी पहाड़ी लंच। तो देखिए, देखते ही मुँह में पानी आ गया और आज आपको कराती हूँ अपने कीचन गार्डन की सैर।
तो आज मेरा मन है दाल चावल के साथ हरी मिर्च खाने का, तो ताज़ी ताज़ी हरी मिर्च तोड़ लेते हैं। ये है मेरा खूबसूरत सा छोटू सा कीचन गार्डन, जिसमें मैंने लगा रखी हैं मतलब 10-15 पौधे हरी मिर्च के पहले लगा लिए थे, जिनमें कि मिर्च आ चुकी हैं, कुछ फूल लगे हुए हैं। और एक जगह ऐसा है कि छोटे-छोटे से पौध हो रही है, तो उनमें अभी मिर्चें नहीं आई हैं। कुछ मूली मेरी छोटी-छोटी सी हो रही है, कुछ मूली इतनी बड़ी-बड़ी हो गई है और कुछ मूली मेरी इतनी बड़ी हुई है कि बाहर निकल के आ रही हैं। बहुत बड़ी-बड़ी मूलियाँ हुई हैं। ये बहुत पहले लगा दी थी तो आधी मूली तो बाहर निकली है। तो इस तरह से हो रहा है मेरा कीचन गार्डन में। ये हमने कल मौसमी का पेड़ लगाया था, इसमें पिछले साल ही फल आ गया था, लेकिन इस बार ना हमने उस जगह से उखाड़ दिया, उस जगह पे लगाया हुआ था। तो ये जो कीवी की बेल है, इसकी वजह से ना उसको मतलब पनप नहीं पा रहा था वो अच्छे से, तो फिर हम लोगों ने इसकी जगह करी है चेंज और यहाँ पे लगाया है। तो इसमें कुछ ही समय में मौसमी आ जाएंगी, जो कि आप लोग भी देख लेंगे। और ये एक मेरा छोटू सा टमाटर का पौधा हुआ है, जिसे मैंने इस तरह से लकड़ियों से सेट कर दिया है और इसमें ना छोटे-छोटे से बेबी टमाटो हो रहे हैं। देखिए अभी तो मतलब कच्चे हैं, थोड़े दिनों में पक जाएंगे। गुलाबों की बहार आई हुई है, लेकिन बारिश ज़्यादा होते ही गुलाब पूरे अजीब से ही हो जाते हैं। और ये जो ओस की बूंदें हैं इनके ऊपर बैठी हुई हैं, ये देखिए कितनी खूबसूरत लग रही हैं। नेचुरल चीज़ नेचुरल होती है। और ये है मेरा नाशपाती का पेड़, अभी तो ये छोटा ही है, मतलब इसमें फल नहीं आए हैं, तो देखते हैं कब तक फल आता है। इसको भी हम नर्सरी से लेके आए हैं, क्योंकि जो भी हम प्लांट लगाते हैं ना तो उन्हें हम नर्सरी से लेके आते हैं। अगर हम इतनी मेहनत करें उसके बाद अच्छा फल या फूल ना मिले तो फिर मज़ा नहीं आता उसको लगाने का, क्योंकि मेहनत बहुत ज़्यादा लगती है। और पता है, एक मेरे गमले में ना हुआ था बहुत अच्छा सा प्यारा सा अनार का पौधा, जिसे मैंने इस जगह पे लगा दिया है। ये देखिए, वो ना गमले को तोड़ के भी बाहर आ गया था, तो फिर हम लोगों ने इस जगह पे इसको सेट कर दिया है। ये है अनार का पौधा। यहाँ देखिए ये वाला गुलाब भी कह रहा है मैं भी हूँ भाई, मुझे भी ले लो, है ना। कितना खूबसूरत है ये, इसमें ना भर भर के गुलाब आते हैं।
ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। कड़ी पत्ता भी खूब अच्छे से झूम रहा है। और ये है मेरी अरबी, गडेरी, पिनालू जिस भी बोलेंगे वो है। और सामने पे मेरा है तेज पत्ता, वो है हल्दी। तो थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें ना मैं लगा के रखती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे काफ़ी शौक़ भी है इस चीज़ का। तो जितना हो पाता है तो मैं करने की कोशिश करती हूँ। बाकी फिर अगर कोई मिल जाता है काम में तो उन्हें लगा लेते हैं, तो कर जाते हैं वो लोग भी काम, क्योंकि इतना ज़्यादा हमसे होता नहीं है। तो जो भी होता है तो करती हूँ, बहुत अच्छा लगता है मुझे ये काम करना। साथ में जगह जगह पर ककड़ी की बेलें हो रही हैं। ये देखिए गुड़हल था, ये भी गमले में था, लेकिन इस बार ना मैंने इसे ज़मीन में लगाया है। तो देखिए ज़मीन की बात ही कुछ और होती है। इतना प्यारा सा हो गया है मेरा गुड़हल का पौधा। और ये लगा रखा है मैंने लेमन ग्रास, तो ये है लेमन ग्रास। ये गिलोय की बेल है जो कि बहुत अच्छी हो रही है। नींबू मेरे अभी भी पीले नींबू भी हैं, हरे नींबू भी हैं और कुछ कुछ फूल भी आ रहे हैं। तो इस तरह से हो रहा है मेरे कीचन गार्डन में थोड़ा थोड़ा सी थोड़ी थोड़ी सी सब्जियां और बीन्स भी हैं। ये देखिए अभी हमने इन्हें तोड़ा नहीं है, मतलब बीन्स भी हो रहे हैं। और क्या हो जाता है ना, जब बारिश हो जाती है तो फिर ये चीज़ें भी थोड़ी थोड़ी सी ख़राब सी होने लग जाती हैं ज़्यादा बारिश से, लेकिन हो रही हैं। अब एक सब्ज़ी है तो इसको हम तोड़ेंगे। और ये हमारा कीवी का पौधा है, तो इसमें ना फल भी आया हुआ है, लेकिन थोड़ा सा फल आया है और बहुत छोटे छोटे से दाने हैं। पता नहीं अब ये बड़े होंगे या क्या होगा, लेकिन आए हैं इस बार। तो थोड़ी सी उम्मीद जग गई है कि हाँ भाई आगे को भी आएगा फल, और ज़्यादा नहीं आया है, कुछ फल बीच में भी है। तो देखते हैं अगले साल तक क्या होता है। और ये हमारा संतरे का पौधा सभी पास पास हो गया ना, तो थोड़ी सी ना ऐसा हो जाता है कि घिच-पिच हो जाती है। और ये है संतरे का पौधा, जिसमें मुझे अभी अभी एक संतरा दिखा है, क्योंकि पता नहीं क्या हुआ था इसमें, सारे संतरे इसके झड़ गए थे। और ये है मेरा हाइब्रिड नींबू का पौधा, जो कि मैंने यहाँ पे लगा रखा है। ये देखिए, और थोड़ी सी मैंने ना यहाँ पे हल्दी लगा रखी है। ये क्यों लगा रखी है इसका रीज़न मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि कभी-कभी हमें जल्दी से हल्दी चाहिए होती है तो वहाँ खेत में जाने में ना डर लगती है कि जोंक वगैरह लग जाएंगी बारिश के दिनों में, तो यहीं पर से हम निकाल लेते हैं हल्दी। और ये देखिए, ये फूल आया हुआ है, ये फल बना हुआ है। ये है नींबू का पौधा, जो कि हाइब्रिड कागजी नींबू है। और इसी में भी ना गिलोय की बेल भी चले गई है, तो ये नींबू ना ज़्यादा ही अच्छा होगा, क्योंकि इसमें गिलोय का असर भी आएगा, क्योंकि गिलोय की बेल देखिए पूरी इसमें लिपटी हुई है।
और यहाँ पर लग रहा है कि नींबू ख़राब हो रहा है ये। ये देखिए तो नींबू ये वाला ख़राब हो रहा है तो इसको ना एक मिनट मिर्च तो मैंने हाथ में ही पकड़े रखी है, इसको रखते हैं ज़मीन पे, फिर लेके जाएँगे धो के तो इसको यहाँ पर से तोड़ देते हैं, क्योंकि जो चीज़ ख़राब होती है उसे तोड़ के निकाल देना चाहिए, है ना? बाकी तो सब सही हो रहा है। और इन फूलों के लिए भी बारिश नुकसानदायक है, ये जो वाइट वाइट कलर के फूल होते हैं, देखिए कितने सुंदर सुंदर से आए हैं, लेकिन इस तरह से ना सड़ जाते हैं ये फूल। कोई बात नहीं, लेकिन बारिश होना बहुत ज़रूरी है। आज बहुत दिनों के बाद बारिश आई है इस तरह से, कल रात से ही बारिश हो रही है झमाझम। तो देखते हैं आज कैसा रहेगा दिन भर का मौसम। और ये है मेरा कीनू का पौधा, जो कि हमने घर पे ही बनाया है। मतलब कीनू, पूरा कीनू को हमने खड्डे में डाल दिया था, वहाँ से एक पौधा निकल के आया था, जिसे हमने यहाँ पे लगे रहने दिया है। अब जब इसमें फल आएगा तो तभी पता चलेगा ये पौधा किस चीज़ का है। और इसकी जड़ की भी थोड़ी सी कर दी थी कल गुड़ाई, और थोड़ा सा डाल दिया था इसमें खाद। तो ये देखिए, ये है आम का पौधा। आम तो इस बार आए नहीं है, देखते हैं आगे को क्या होता है, लेकिन पौधा है। और ये है मेरा नीम का पौधा, जिसे मैंने गमले में लगाया है। अब आगे को क्या करेंगे, थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो इसे भी ज़मीन पे लगा देंगे। और ये है स्ट्रॉबेरी, जो कि अभी आई नहीं है, पहले आ चुकी है एक बार की, खाली है, तो ये है दोबारे की। और ये मैंने अलग से गमले में लगा रखी है तुलसी, जिसकी पूजा करते हैं उस तुलसी को खाया नहीं जाता है, तो ये तुलसी है चाय के लिए। तो जब थोड़ा सा जुकाम वगैरह होता है तो इसमें से तोड़ के हम चाय बना लेते हैं। तो ये छोटा सा कीचन गार्डन था। तो अब हम लोग करते हैं लंच। और ये लगा रखी है मैंने बेलपत्री। बेलपत्री भी मेरी दो दिन मैंने शिव जी को चढ़ा दी है, एक दिन घटकू में चढ़ाई थी और दो दिन मतलब तीन दिन चढ़ा दी है, एक दिन घर के ही मंदिर में चढ़ाई थी। तो देखिए बेलपत्री का पौधा भी काफ़ी अच्छा हुआ है। इसे अब मैं निकाल के यहाँ से दूसरी जगह पे रखूँगी, क्योंकि थोड़े थोड़े से ना पत्तियों में ना छेद से लग रहे हैं मुझे, तो इसे यहाँ पे से हटा लेंगे।
और ये बन गया मेरा पहाड़ी लंच। भट्ट की सब्जी है और हरी सब्जी है, चावल है और हरी मिर्च है।
और टेस्टी टेस्टी पहाड़ी लंच करने के बाद ये गुनगुनी सी खिल गई है धूप, जिसका आनंद लेते हैं। और।